Hello everyone, welcome back to my channel Tanu Arts Vlog. देखिए आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए ये ग्राफ डिज़ाइन लेकर आई हूँ। देखिए ये ब्यूटीफुल बॉक्स क्राफ्ट डिज़ाइन, ये डिज़ाइन आपका एट रॉ का है। यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको एट रॉ में बीनना है, एट रॉ, फिर आपको इस साइड के इस तरीके से एट रॉ बीनना है। इधर का जब आप एट रॉ बीनेंगे ऊपर का तो आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ तक देखिए आपका बॉक्स कंप्लीट हो जाएगा। इस तरीके से आपका ये क्रॉस होकर ये डिज़ाइन बीना जा रहा है। देखिए इस तरीके से आपका बना है ये डिज़ाइन। इस डिज़ाइन को आप baby sweater, gents sweater, ladies sweater, cardigan, jacket, top, आप किसी भी प्रोजेक्ट में बनाइए, आपका बहुत ही अच्छा लगेगा ये डिज़ाइन। बैक साइड से देखिए आपका इस तरीके से आएगा बैक साइड। देखिए आज मैं आपको यही डिज़ाइन सिखाने वाली हूँ इस वीडियो में। अगर आप मेरी इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कीजिए और Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल प्रेस कीजिए ताकि आपको हर New Video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए ये डिज़ाइन देखिए आपका कितने फंदों में बीना गया है। देखिए इस तरीके से आपका बीना गया है। इस ग्रीन फंदे से इस वाइट फंदे तक आपका फोर फंदा लगाए, फिर इस ग्रीन फंदे से आपका इस वाइट फंदे तक फोर फंदा लगाए, फोर फंदा फोर फंदा इस तरीके से बीना गया है। इस ग्रीन फंदे से इस ग्रीन फंदे तक, फिर इस ग्रीन फंदे से इस ग्रीन फंदे तक, इस तरीके से आपको बीनना है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं ये डिज़ाइन। देखिए मैं इसमें एज स्टिच कर ली हूँ। थर्टीन फंदे इसमें आपका थर्टीन फंदों में थ्री बॉक्स कंप्लीट होगा। देखिए वन टू थ्री इस तरीके से आपका थ्री बॉक्स कंप्लीट होगा थर्टीन फंदों में। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं ये डिज़ाइन। आप सेकेंड कलर ऊन भी ऐड कर लीजिए। देखिए मैं ऐड की हूँ। चलिए बीनते हैं ये डिज़ाइन फ्रंट साइड से। फर्स्ट रॉ में फर्स्ट फंदा स्लिप कीजिए, फिर आप बीनिए वाइट से टू फंदा वाइट बीनिए, फिर आप वन फंदा ग्रीन से बीनिए। आप जो भी सेकंड कलर ले रहे हैं उससे बीनिए वन फंदा ग्रीन, फिर आप थ्री फंदा वाइट से बीनिए। देखिए इस तरीके से बीन लीजिए थ्री फंदा वाइट से, फिर आप वन फंदा ग्रीन से बीनिए, फिर आप थ्री फंदा वाइट से बीन लीजिए।
देखिए इस तरीके से आपको बीनना है। फिर वन फंदा ग्रीन से बीनिए, फिर आप लास्ट के फंदे टू फंदा वाइट से बीनिए। देखिए इस तरीके से बीन लीजिए टू फंदा वाइट से। आपका फर्स्ट और लास्ट में टू फंदा वाइट से बीना जाएगा। देखिए फर्स्ट रो कंप्लीट हो गया है। सेकेंड रो देखिए, बैक साइड से आपको सेकेंड रो में वन फंदा वाइट से बीनिए वाइट, फिर आप थ्री फंदा ग्रीन से बीनिए। देखिए इस तरीके से आपको ऊन को फंसाना है, फिर बीनिए थ्री फंदा ग्रीन से बीन लीजिए। फिर आप इस तरीके से ऊन डालिए, फिर ऊन फंसाइए और बीनिए वन फंदा वाइट से, फिर थ्री फंदा ग्रीन से बीन लीजिए। फिर आप वन फंदा वाइट से बीनिए, फिर थ्री फंदा ग्रीन से बीनिए। देखिए इस तरीके से आपको सेकेंड रो में बीनना है। वन फंदा वाइट और थ्री फंदा ग्रीन करके बीन लीजिए टोटल फंदे को बैक साइड से। देखिए इस तरीके से आपका बैक साइड से बीना गया है। थर्ड रो देखिए, फ्रंट साइड से आपको थर्ड रो में टू फंदा ग्रीन से बीनिए, फर्स्ट फंदा भी आपका ग्रीन से बीना जाएगा, टू फंदा ग्रीन, फिर आप वन फंदा वाइट से बीनिए, फिर आप थ्री फंदा ग्रीन से बीन लीजिए। देखिए इस तरीके से थ्री फंदा ग्रीन से बीनिए थर्ड रो में, फिर आप वन फंदा वाइट बीनिए, फिर आप थ्री फंदा ग्रीन से बीनिए। देखिए इस तरीके से आपको बीनना है थर्ड रो में। फिर आप लास्ट के फंदे टू फंदा ग्रीन से बीनिए, फर्स्ट और लास्ट में आपका टू फंदा ग्रीन से बीना गया है। देखिए इस तरीके से आपका बीना गया है थर्ड रो। फोर्थ रो देखिए, बैक साइड से आपको फोर्थ रो में वन फंदा ग्रीन बीनिए, फिर आप थ्री फंदा वाइट से बीन लीजिए, थ्री फंदा वाइट बीनिए फोर्थ रो में, फिर आप वन फंदा ग्रीन से बीनिए, फिर थ्री फंदा वाइट से बीन लीजिए। देखिए इस तरीके से आपको फोर्थ रो में बीनना है, वन फंदा ग्रीन और थ्री फंदा वाइट करके बीन लीजिए।
देखिए इस तरीके से आपका बीना जा रहा है। देखिए आपका फोर्थ रो कंप्लीट हो गया है। आपको इसी तरीके से बीनना है फोर्थ रो में। फिफ्थ रो देखिए, फ्रंट साइड से आपको फिफ्थ रो में वन फंदा ग्रीन बीनिए, फर्स्ट फंदा ग्रीन से बीनिए, फिर आप थ्री फंदा वाइट से बीनिए फिफ्थ रो में। देखिए इस तरीके से बीन लीजिए। जैसे आपका फोर्थ रो बीना गया वैसे ही आपको फिफ्थ रो भी बीनना है। वन फंदा ग्रीन और थ्री फंदा वाइट करके बीन लीजिए टोटल फंदे को फिफ्थ रो में। ध्यान से देखिए ये डिज़ाइन आपका कैसे बीना जा रहा है। अगर आपको कुछ भी समझने में प्रॉब्लम हो तो आप पूछिए कि आप कहाँ नहीं समझ रहे हैं। देखिए आपका फिफ्थ रो कंप्लीट हो गया है। आपको इसी तरीके से बीनना है फिफ्थ रो में। सिक्स रो देखिए, बैक साइड से आपको सिक्स रो में वन फंदा ग्रीन से बीनिए, फिर आप वन फंदा वाइट से बीनिए सिक्स रो में, फिर आप वन फंदा ग्रीन बीनिए, फिर आप वन फंदा वाइट बीनिए, फिर वन फंदा ग्रीन। देखिए इसी तरीके से आपको वन वन फंदा करके बीनना है। वन फंदा ग्रीन और वन फंदा वाइट करके बीन लीजिए। सिक्स रो में टोटल फंदे को बीन कर कंप्लीट कीजिए। देखिए इस तरीके से बीन लीजिए। सिक्स रो बैक साइड से आपका ऐसे बीना जाएगा। देखिए आपका सिक्स रो कंप्लीट हो गया है। इस तरीके से आपको बीना है सिक्स रो में। सेवेंथ रो देखिए, फ्रंट साइड से आपको सेवेंथ रो में वन फंदा ग्रीन से बीनिए, फिर आप थ्री फंदा वाइट से बीनिए सेवेंथ रो में थ्री फंदा वाइट, फिर आप वन फंदा ग्रीन से बीनिए, फिर थ्री फंदा वाइट से बीनिए, फिर वन फंदा ग्रीन, फिर आप थ्री फंदा वाइट बीनिए। देखिए इसी तरीके से आपको बीनना है सेवेंथ रो में। देखिए आपका सेवेंथ रो कंप्लीट हो गया है। आपको इसी तरीके से बीनना है। एट रो देखिए, बैक साइड से आपको एट रो में वन फंदा ग्रीन बीनिए, फिर आप थ्री फंदा वाइट से बीन लीजिए, थ्री फंदा वाइट बीनिए।
फिर आप वन फंदा ग्रीन से बीनिए। सेवेंथ रॉ के जैसे ही आपका एट रॉ बीना जाएगा। बैक साइड से उल्टा और फ्रंट साइड से सीधा बीना जा रहा है। देखिए इस तरीके से आपको बीनना है एट रॉ में। थ्री फंदा वाइट और वन फंदा ग्रीन करके बीन लीजिए टोटल फंदे को। देखिए आपका एट रॉ कंप्लीट हो गया है। देखिए इस तरीके से आपको बीनना है ये डिज़ाइन। नाइन्थ रॉ देखिए फ्रंट साइड से आपको नाइन्थ रॉ में देखिए इस तरीके से बीनना है। देखिए यहाँ तक आपका कंप्लीट हुआ है। अब आपका ऊपर का डिज़ाइन बीना जाएगा। टू फंदा ग्रीन बीनिए, टू फंदा ग्रीन नाइन्थ रॉ में बीन लीजिए। फिर आप वन फंदा वाइट से बीनिए, फिर आप थ्री फंदा ग्रीन से बीनिए। देखिए इस तरीके से थ्री फंदा ग्रीन बीनिए, फिर आप वन फंदा वाइट से बीनिए, फिर थ्री फंदा ग्रीन से बीन लीजिए। नाइन्थ रॉ में देखिए इस तरीके से आपको बीनना है। नाइन्थ रॉ फर्स्ट और लास्ट में आपका टू फंदा ग्रीन से बीना जा रहा है। देखिए इस तरीके से बीन लीजिए। नाइन्थ रॉ। टेंथ रॉ देखिए बैक साइड से आपको टेंथ रॉ में वन फंदा वाइट से बीनिए, फर्स्ट फंदा वाइट बीनिए, फिर आप थ्री फंदा ग्रीन से बीन लीजिए। थ्री फंदा ग्रीन, फिर आप वन फंदा वाइट बीनिए, फिर थ्री फंदा ग्रीन से बीनिए। देखिए इस तरीके से आपको टेंथ रॉ में बीनना है। वन फंदा वाइट और थ्री फंदा ग्रीन करके बीन लीजिए टोटल फंदे को बैक साइड से। देखिए आपका लास्ट का फंदा वाइट से बीना जा रहा है। देखिए इस तरीके से आपको बीनना है टेंथ रॉ में। देखिए आपका टेंथ रॉ कंप्लीट हो गया है। देखिए यहाँ से आपका ऊपर का डिज़ाइन बनना स्टार्ट हो गया है और इधर आपका ये बॉक्स कंप्लीट होगा। इलेवेंथ रॉ देखिए फ्रंट साइड से आपको इलेवेंथ रॉ में टू फंदा वाइट से बीनिए, फिर आप वन फंदा ग्रीन बीनिए, फिर थ्री फंदा वाइट से बीन लीजिए। अगर आप स्टार्टिंग से काउंट कर रहे हैं तो ये आपका इलेवेंथ रॉ है। अगर आप एट रॉ के बाद फिर से यहाँ से काउंट कर रहे हैं तो ये आपका ऊपर का थर्ड रॉ हुआ, ये आपका थर्ड रॉ होगा।
देखिए इस तरीके से आपको बीनना है। वन फंदा ग्रीन और थ्री फंदा वाइट करके बीन लीजिए। फर्स्ट और लास्ट में आपका टू फंदा वाइट से बीना जा रहा है। देखिए आपका इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गया है। आपको इसी तरीके से बीनना है ये डिज़ाइन। देखिए आपका बॉक्स बनकर तैयार है। आपको इसी तरीके से बीनना है ये डिज़ाइन और यहाँ से आपका ऊपर का डिज़ाइन क्रॉस होकर बीना जा रहा है। देखिए इस तरीके से जैसे यहाँ पे आपका बीना गया है, यही आपको प्रोसेस आगे बीनना है इस तरीके से। जैसे आप नीचे बीने वैसे ही आपको सेम बीनना है ऊपर भी। देखिए इस तरीके से बीन लीजिए ये डिज़ाइन। अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, share और कमेंट कीजिए। अगर आप अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं ऐसे ही न्यू डिज़ाइंस के साथ अगली वीडियो में।